स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों इस वीडियो में आज हम जो बिहार दरोगा का जो एग्ज़ाम होने वाला है छब्बीस दिसंबर को, उसके लिए गेस करंट क्वेश्चन लेके आए हैं। current affairs का क्वेश्चन है और 136 क्वेश्चन हम सेलेक्ट किए हुए हैं। आ, ये ज्ञान दर्पण की तरफ से सेलेक्ट किया गया है और ये गेस क्वेश्चन दिया गया है ज्ञान दर्पण पब्लिकेशन रूपक सर, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। और इनका थोड़ा सा गेस से क्वेश्चन से कुछ कुछ क्वेश्चन आ ही जाता है आ, हर बार, चाहे बीपीएससी हो चाहे बिहार दरोगा हो। तो इस वजह से ये लास्ट टाइम में ये हम लेकर के आए हैं। एक से लेके 136 क्वेश्चन रहेगा current affairs का, और उससे आपका करीब करीब आठ क्वेश्चन, सात से आठ क्वेश्चन आने की पूरी संभावना रहेगी। उससे ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है, कम भी हो सकता है, कुछ ऐसा ज़रूरी नहीं है। लेकिन क्वेश्चन, हाँ क्वेश्चन जितना है 136 क्वेश्चन सेलेक्ट किया गया है, उससे आपका ज़रूर आएगा। तो बिहार दरोगा में तो आएगा ही आएगा, आगामी जो बीपीएससी और सीडीपीओ का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए भी ये महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो में आज हम एक से लेके 136 क्वेश्चन का current affairs का पूरा क्वेश्चन और उसका आंसर हम इस वीडियो में देखेंगे। तो आप लोग अगर बिहार दरोगा का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो एक बार इस पूरा वीडियो को जरूर देख ले, ज़्यादा समय आप लोग का नहीं लगेगा, ठीक है। केवल क्वेश्चन और आंसर इसमें हम करवा दे रहे हैं। चलिए तो आइए यहाँ पे पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि किस सोशल मीडिया कंपनी का नया नाम मेटा होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए फेसबुक का। दूसरा क्वेश्चन आइए, जुलाई 2021 भारत के किस राज्य में मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना को लॉन्च किया गया है? तो दूसरा का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राजस्थान। मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना को लॉन्च किया गया है किस राज्य में? तो राजस्थान में। नेक्स्ट आइए तीसरा नंबर में, तीसरा नंबर है कि हाल ही में अभिमन्यु मिश्रा विश्व के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर बन गए हैं, वो कितने वर्ष के हैं? तो तीसरा का याद रखिएगा ऑप्शन सी है बारह वर्ष का। तो यहाँ पे दो क्वेश्चन हो गया कि विश्व के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर कौन है, तो अभिमन्यु मिश्रा, और पूछा है कि कितने वर्ष के हैं, तो बारह वर्ष के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए फोर में, टोक्यो ओलंपिक 2021 में मीराबाई चानू को कितने किलोग्राम वर्ग में रजत पदक कुल 202 किलोग्राम भार उठाकर जीती थी? तो देखिए क्वेश्चन में भी दो तीन आंसर आपका निकल जाएगा, तो इस वजह से ये क्वेश्चन इसी तरह से सेट किया गया है कि क्वेश्चन से भी आप लोग को लाभ मिले और उसका ऑप्शन से भी आपको लाभ मिले। तो मीराबाई चानू कितने किलोग्राम वर्ग में रजत पदक कुल 202 किलोग्राम भार उठाकर जीती हैं? तो चौथा का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उनचास किलोग्राम के मतलब आ, वर्ग में इन्होंने रजत पदक जीता है। नेक्स्ट आइए पांचवा में, पांचवा बोला कि भारत और एशिया का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र किस राज्य में खोला जाएगा? पांचवा का हो जाएगा ऑप्शन डी बिहार में। छठा, ये किस राज्य में स्थित रुद्रेश्वर मंदिर को यूनेस्को ने विश्व विरासत सूची में शामिल किया है? तो छठा का इसका हो जाएगा ऑप्शन बी तेलंगाना में। रुद्रेश्वर मंदिर जो है तेलंगाना में है, जिसको यूनेस्को ने विश्व विरासत सूची में शामिल किया है। नेक्स्ट आइए सातवां नंबर में, हाल ही में किस देश ने इसराइल के तेल अवीव में पहला दूतावास खोला है? तो सातवां का आपका हो जाएगा ऑप्शन सी यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात। आठवां नंबर में आइए, जुलाई 2021 में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश में महात्मा गांधी की प्रतिभा का अनावरण किया है? तो आठवां का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी जॉर्जिया। नेक्स्ट आइए नाइन नंबर में, नाइन नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने किस भूतपूर्व क्रिकेट खिलाड़ी को भारतीय टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया है, जबकि राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी के प्रमुख वीवीएस लक्ष्मण हैं। तो ये एक अलग से इसमें दे दिया गया है ताकि आप लोग याद रखें, ठीक है। तो कि, तो नाइन का क्या इसका आंसर हो जाएगा, राहुल द्रविड़ को भारतीय टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट आइए दसवां नंबर में, दसवां नंबर बोल रहा है कि हाल ही में भारत सरकार ने किस कंपनी को महारत्न की उपाधि दी है, जिसके बाद महारत्न कंपनियों की संख्या ग्यारह हो गई है। तो ये हो जाएगा option B power finance corporation limited, इसको हाल ही में महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया है। नेक्स्ट आइए ग्यारह नंबर में, ग्यारह नंबर बोल रहा है कि आईपीएल 2021 का खिताब चेन्नई सुपर किंग ने चौथी बार किस टीम को पराजित कर जीता है? तो ग्यारह का इसका सही आंसर हो जाएगा option B Kolkata Knight Riders को। तो पूछेगा कि चेन्नई सुपर किंग्स कितनी बार आईपीएल का खिताब जीता है, तो चौथी बार। नेक्स्ट आइए बारह नंबर में, निम्नलिखित में से किसे भौतिक विज्ञानी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2021 नहीं मिला है? तो भौतिकी विज्ञान में किसे नहीं मिला है? तो बारह का इसका हो जाएगा option D Francisco Evaguez France को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार नहीं मिला है 2021 में। नेक्स्ट बोल रहा है कि सुमिलित कीजिए, ठीक है। तो तेरह का यहाँ पे देख लीजिए, तेरह का जो है आमने सामने सभी सुमिलित है, इसको इस तरह से दिया गया है कि ताकि आप लोग याद रख लें। तो साहित्य का अब्दुल रज्जाक गुर्रा तंजानिया के हैं लेखक, इनको मिला है साहित्य का नोबेल पुरस्कार। शांति में मिला है मारिया रेसा फिलीपींस और दमित्री मार्तेओ रूस को। अर्थशास्त्र में मिला है डेविड कार्ड अमेरिका और जोशुआ एंग्रिस्ट अमेरिका और गुइडो इम्बेस अमेरिका को। और उसी तरह यहाँ पे आ जाइए, रसायन विज्ञान में मिला है बेंजामिन लिस्ट जर्मनी और डेविड मैकमिलन अमेरिका को। और चिकित्सा विज्ञान में मिला है आपको डेविड जूलियस अमेरिका और एडम पॉटपिन लेबनानी मूल के अमेरिकी को।
नेक्स्ट आइए चौदह नंबर में, चौदह में भी इसका इसी तरह है, आमने सामने का सही है, ठीक है। तो अजय वारियर 2021 भारत ब्रिटेन उत्तरा चौबटिया उत्तराखंड में इसका हुआ था, ठीक है। तो अजय वारियर जो सैन्य अभ्यास है वो भारत ब्रिटेन के बीच। मित्र शक्ति का आठवां 2021 का सैन्य अभ्यास हुआ था भारत श्रीलंका के बीच। तीसरा है समुद्र शक्ति तीन 2021 में भारत और इंडोनेशिया के बीच, ये इंपॉर्टेंट है। और सूर्य किरण जो हुआ था वो भारत नेपाल के बीच हुआ था पिथौरागढ़ उत्तराखंड में। नेक्स्ट आइए इंद्र अभ्यास बारहवां 2021 जो हुआ था ये भारत और रूस के बीच में वोल्गाग्राड रूस में हुआ था। तो ये आप लोग सब इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट आइए पंद्रह में भारत के किस देश के साथ टू प्लस टू मंत्री स्तरीय संवाद 10 से 12 सितंबर 2021 को आयोजित हुआ, जबकि नवंबर 2021 में यह अमेरिका के साथ हुआ था। तो पंद्रह का यहाँ पे सही हो जाएगा ऑप्शन डी, ये ऑस्ट्रेलिया के साथ हुआ है। नेक्स्ट आइए सोलह नंबर में, सोलह नंबर बोल रहा है कि हाल ही में सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो सोलह का ये हो जाएगा ऑप्शन सी, काजीरंगा अभ्यारण्य असम में। सत्रह नंबर आइए, पंद्रह अगस्त 2021 को प्रधानमंत्री ने लाल किले की प्राचीर से देश को कब तक ऊर्जा स्वतंत्र होने का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो सत्रह का ये हो जाएगा ऑप्शन बी, वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक। नेक्स्ट आइए अठारह नंबर में, अठारह नंबर बोल रहा है यहाँ पे कि अफगानिस्तान में तालिबानियों के कब्जे के बाद वहां से भारतीयों और अफगानी मूल के लोगों को भारत ने किस अभियान के तहत बाहर निकाला है? तो ये हो जाएगा option C, operation Devi Shakti. Next आइए उन्नीस नंबर में, उन्नीस में बोल रहा है कि सत्ताईस अगस्त 2021 को किस मंत्रालय द्वारा 100 दिनों का सुजलाम नाम से अभियान शुरू किया गया है? तो ये उन्नीस का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा। बीस नंबर में आइए, इसरो नासा संयुक्त मिशन निसार उपग्रह का प्रक्षेपण किस वर्ष प्रस्तावित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वर्ष 2023 तक। नेक्स्ट आइए 21 नंबर में 5 अगस्त 2021 को कोविड 19 के विरुद्ध 100% टीकाकरण करने वाला भारत का पहला शहर कौन बन गया है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए, भुवनेश्वर। नेक्स्ट आइए 5 अगस्त 2021 को भारत और किस देश के बीच हल्दीबाड़ी चिलाहाटी रेल लिंक सेवा शुरू की गई है? तो 22 का इसका सही हो जाएगा ऑप्शन बी, बांग्लादेश। नेक्स्ट आइए 23 नंबर में भारत सरकार द्वारा पहली बार विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस कब मनाया गया? तो 23 का सही हो जाएगा ऑप्शन ए, 14 अगस्त 2021 को। नेक्स्ट आइए 24 में बोला लगभग 50 विभिन्न प्रजातियों के साथ भारत का पहला क्रिप्टोगैमिक उद्यान का उद्घाटन दो जुलाई 2021 में कहाँ किया गया? तो 24 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, देहरादून उत्तराखंड में। 25 नंबर आइए, प्रधानमंत्री मोदी ने हाल ही में भारत के किस शहर में जापानी शैली के जेल गार्डन का शुभारंभ किया गया है? तो जेन गार्डन का शुभारंभ कहाँ किया गया है? तो 25 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अहमदाबाद में।
नेक्स्ट आइए 26 नंबर में जुलाई 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर जापान के सहयोग से निर्मित international cooperation and convention centre, जिसका नाम रुद्राक्ष रखा गया है, का उद्घाटन किया है? तो 26 का ये हो जाएगा ऑप्शन ए वाराणसी में। नेक्स्ट आइए 27 नंबर में, 27 में बोला कि हाल ही में भारत के पहले जैव विविधता उद्यान भारत वाटिका का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी उत्तराखंड में। 28 नंबर में आइए, जून 2021 में रेबीज से मुक्त होने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो 28 का ये हो जाएगा ऑप्शन ए गोवा, याद रखिएगा। नेक्स्ट आइए 29 नंबर में, 29 बोरा कि वह राज्य सरकार जिसने नोबेल पुरस्कार विजेता एस्थर डुफ्ले और आरबीआई के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन को 5 सदस्यीय राज्य आर्थिक सलाहकार परिषद में नामित किया है। तो 29 का ये हो जाएगा ऑप्शन सी तमिलनाडु। नेक्स्ट आइए 30 नंबर में, 30 नंबर कि अपने सतत विकास लक्ष्यों के हिस्से के रूप में वित्तीय वर्ष 2020-21 में नेट एनर्जी न्यूट्रल स्टेटस प्राप्त करने वाला भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बन गया है। तो 30 का याद रखिएगा ऑप्शन ए कैंपागौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। नेक्स्ट आइए 31 नंबर में, 31 नंबर बोला कि हाल ही में विश्व व्यापार संगठन में भारत के स्थायी मिशन में काउंसलर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो 31 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आशीष चांदोरकर को। 32 में ये जून 2021 में नीति आयोग द्वारा प्रस्तुत SDG sustainable development growth India index 2020-21 में किस राज्य ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो 32 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी केरल। नेक्स्ट आइए 33 नंबर में, 33 बोला कि भारतीय नौसेना ने देश में किस वस्तु की आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु ऑपरेशन समुद्र सेतु 2 प्रारंभ किया है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी ऑक्सीजन की पूर्ति के लिए, ठीक है। 34 नंबर आइए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश की प्रधानमंत्री के साथ मैत्री सेतु का उद्घाटन किया है? तो 34 का आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बांग्लादेश के साथ। नेक्स्ट आइए 35 नंबर में बोरा की हाल ही में जारी की गई एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में सर्वाधिक भिखारियों की संख्या किस राज्य में है? तो 35 का ये हो जाएगा ऑप्शन सी पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट आइए 36 नंबर में, 36 में बोला कि इसरो द्वारा 28 फरवरी 2021 को पहली बार किस देश के उपग्रह अमेजोनिया 1 का सफल प्रक्षेपण किया गया है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन ए ब्राजील का P S L V fifty one के द्वारा।
सी फिफ्टी वन के द्वारा। नेक्स्ट आइए सैंतीस में हाल ही में भारत का पहला फायर पार्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये उड़ीसा में हो जाएगा। नेक्स्ट आइए अड़तीस नंबर में छब्बीस जनवरी 2021 को मनाया गया गणतंत्र दिवस परेड में इस वर्ष किस देश के सशस्त्र बलों की एक टुकड़ी ने हिस्सा लिया? तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी बांग्लादेश में। बांग्लादेश ने भाग लिया था। उनचालीस आइए, भारत ने 2 फरवरी 2021 को कहाँ पर देश के पहले वेटलैंड संरक्षण प्रबंधन केंद्र वेटलैंड दिवस 2 फरवरी को मनाया जाता है तो इसी दिन वेटलैंड संरक्षण प्रबंधन केंद्र कहाँ स्थापित किया गया भारत के द्वारा? पहला वेटलैंड प्रबंधन केंद्र है ये तो ये उनचालीस का हो जाएगा ऑप्शन सी चेन्नई में। नेक्स्ट आइए चालीस नंबर में पूर्व विदेश मंत्री फूमियो किशिदा को किस देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? तो 40 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी जापान। याद रखिएगा जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा हैं। इकतालीस नंबर में ये निम्नलिखित में से कौन सा देश ऑकस का सदस्य नहीं है? तो इकतालीस का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए फ्रांस इसका सदस्य नहीं है। नेक्स्ट आइए बयालीस नंबर में बोरा सितंबर 2021 में संसद के अध्यक्षों का पांचवा विश्व सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो बयालीस का इसका सही हो जाएगा option B Vienna Austria. Next आइए 43 में सितंबर 2021 में फ्लोरिडा स्थित हिंदू यूनिवर्सिटी ऑफ अमेरिका ने किस भारतीय अभिनेता को हिंदू अध्ययन में डॉक्टरेट की मानद उपाधि प्रदान की है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी अनुपम खेर को। नेक्स्ट आइए चौवालीस नंबर में सितंबर 2021 में संघाई सहयोग संगठन का बैठक कहाँ हुआ जिसमें ईरान के नौवां पूर्ण सदस्य बनाया गया है? तो ये इंपॉर्टेंट है, तो चौवालीस का इसका सही हो जाएगा ऑप्शन ए दुशांबे ताजिकिस्तान में। पैंतालीस में ये बारबाडोस किस देश के उपनिवेश से अलग होकर अपने को स्वतंत्र घोषित किया है? तो पैंतालीस का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ब्रिटेन से। नेक्स्ट आइए छियालीस नंबर में, छियालीस नंबर बोला कि साइबर आर्म्स फर्म एनएसओ द्वारा विकसित हुआ स्पाईवेयर पेगासस, तो पेगासस का जो निर्माण करता था वो कौन सा देश था? तो ये था इजराइल। नेक्स्ट आइए सैंतालीस में, सैंतालीस बोला जून 2021 में कौन सा देश विश्व का पहला मांस मुक्त देश बन गया है? तो सैंतालीस का ये हो जाएगा ऑप्शन सी इजराइल। नेक्स्ट है अड़तालीस में विश्व का सबसे लंबा पैदल यात्री सस्पेंशन ब्रिज अरोका को किस देश ने, किस देश में खोला गया है? तो अड़तालीस का इसका हो जाएगा ऑप्शन ए पुर्तगाल में। नेक्स्ट आइए उनचास नंबर में, वर्ष 2021 में विश्व का सबसे शक्तिशाली जलवायु परिवर्तन सुपर कंप्यूटर बनाने वाला देश है? तो उनचास का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ब्रिटेन।
नेक्स्ट आइए 50 में मानवाधिकार के उल्लंघन को लेकर संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद ने किस राष्ट्र के विरुद्ध मार्च 2021 में प्रस्ताव पारित किया? तो 50 का यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी श्रीलंका, और इसके वोटिंग में भारत इसमें अनुपस्थित रहा था। नेक्स्ट आइए इक्यावन नंबर में हल्दीबाड़ी चिलाहाटी रेल मार्ग के माध्यम से मालगाड़ियों का नियमित संचालन भारत का किस देश के साथ हुआ? तो 51 का ये हो जाएगा ऑप्शन बी बांग्लादेश के साथ। नेक्स्ट आइए 52 में बोल रहा है कि 105वें संविधान संशोधन अधिनियम और 127वां संविधान संशोधन विधेयक किससे संबंधित है? तो 52 का इसका हो जाएगा ऑप्शन ए, केंद्र के साथ साथ राज्यों को भी पिछड़ी जातियों की सूची तैयार करने का अधिकार दिया गया है। नेक्स्ट आइए तिरपन नंबर में निष्ठा टू किससे संबंधित है? तो 53 का ये हो जाएगा ऑप्शन बी शिक्षकों के तकनीकी प्रशिक्षण से। नेक्स्ट आइए चौवन नंबर में 54 बोला कि रामगढ़ विषधारी वन्य जीव अभ्यारण्य देश का बावनवां टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? तो 54 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी राजस्थान में। नेक्स्ट आइए 55 में हैदरपुर को दिसंबर 2021 में देश का सैंतालीसवां रामसर साइट घोषित किया गया, यह किस राज्य में है? एकदम लेटेस्ट क्वेश्चन है। तो 55 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यह उत्तर प्रदेश में है। तो पूछेगा कि अब रामसर साइट कितने हो गए हैं? तो रामसर साइट भारत में सैंतालीस हो गए हैं। लास्ट कौन सा बना है? तो हैदरपुर, जो कि उत्तर प्रदेश में है। नेक्स्ट आइए 56 में, 56 में बोल रहा है कि टाइम हायर एजुकेशन द्वारा द वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में विश्व का आ, कौन शीर्ष विश्वविद्यालय है? तो 56 का ये हो जाएगा ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय, ब्रिटेन। नेक्स्ट आइए 57 में बोला 1 जनवरी 2022 से संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पांच अस्थायी सदस्य कौन से देश होंगे? तो 57 में यहाँ पे सी हो जाएगा, ये सभी पांचों देश है, भारत, आयरलैंड, केन्या, मैक्सिको और नॉर्वे। 58 में आइए बोल रहा है कि जैव विविधता हेतु चौथा वन प्लेनेट सम्मेलन का आयोजन हाइब्रिड तरीके से किस देश में किया गया? तो 58 का ये हो जाएगा ऑप्शन बी फ्रांस में। 59 बोल रहा है विश्व का पहला ऊर्जा द्वीप स्थापना की मंजूरी प्रदान की है, तो किसने प्रदान की है? तो 59 का हो जाएगा ऑप्शन बी डेनमार्क ने पहला ऊर्जा द्वीप की स्थापना करने की मंजूरी प्रदान की है। नेक्स्ट आइए 60 में फॉर्च्यून ग्लोबल 500 सूची 2021 में कौन सी कंपनी सर्वोच्च स्थान पर रही है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए वालमार्ट। 61 में आइए भारत का पहला हरित, यहाँ पे देख लीजिएगा कि कौन सा जारी कर रहा है, तो फॉर्च्यून ग्लोबल 500 में शीर्ष स्थान है वालमार्ट का। भारत का पहला हरित विशेष आर्थिक क्षेत्र कौन सा है? तो 61 का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कांडला पोर्ट।
नेक्स्ट आइए बासठ नंबर में भारत का सबसे कम उम्र की महिला पायलट कौन बनी है? तो बासठ का हो जाएगा ऑप्शन ए आयशा अजीज, जो कि जम्मू कश्मीर की है। तिरसठ हो जाएगा विश्व व्यापार संगठन का महानिदेशक ओंकोजा इविला को बनाया गया है, वह किस देश से संबंधित है? तो तिरसठ का ये सही, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नाइजीरिया के। नेक्स्ट आइए चौसठ नंबर में, चौसठ बोरा निपुण भारत योजना किस मंत्रालय से संबंधित है? तो चौसठ के यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी शिक्षा मंत्रालय से। नेक्स्ट आइए पैंसठ नंबर में कौन सा इसमें गलत है? तो पैंसठ के यहाँ पे डी हो जाएगा जो कि गलत है। नेक्स्ट आइए सिक्सटी सिक्स में, तो सिक्सटी सिक्स में यहाँ पे देख लीजिए आप लोग का, तो यहाँ पे सिक्सटी सिक्स का आ, किताब है, उसके लेखक का नाम दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है, यहाँ पे सभी सुमिलित हैं, ठीक है, आमने सामने जो भी हैं वो सभी सुमिलित हैं। तो यहाँ पे मैं केवल इसका बताते जा रहा हूँ। फोर हंड्रेड डेज के लेखक जो हैं चेतन भगत हैं, टेल्स फ्रॉम माई हार्ट के लेखक हैं Ruskin Bond, the India story के लेखक हैं Vimal Jalan, whereabouts Jhumpa Lahiri, language of truth के लेखक हैं Salman Rushdie, how how avoid a climate disaster के लेखक हैं बिल गेट्स, और home in the world Amartya Sen इनके लेखक हैं। उसके बाद नेक्स्ट आइए unfinished memoir Priyanka Chopra, I am no Messiah Sonu Sood है, ए प्रॉमिस्ड लैंड ये इनके लेखक बराक ओबामा है। तो दस यहाँ पे हम दिए हैं, इसमें से कोई ना कोई आएगा, जरूर आएगा। सिक्सटी सेवन में आइए सुमिलित कीजिए, इसका भी आमने सामने का सही है, तो इसमें जो जो इंपॉर्टेंट है वो दिया गया है और इसी में से कोई आ सकता है। तो वरुण जो अभ्यास है वो भारत एवं फ्रांस के बीच, दस्तलिक टू जो है वो भारत और उज्बेकिस्तान के बीच, पैरोक्स जो है वो भारत और अमेरिका के बीच, डेजर्ट नाइट टू जो किया गया है सैन्य अभ्यास वो भारत और फ्रांस के बीच, और व्रज प्रहार जो है वो भारत और अमेरिका के बीच, और खंजर जो है वो भारत और किर्गिस्तान के बीच। ये जो सिक्स है ये आप लोग याद रखिए, इसी के बीच में से कोई ना कोई क्वेश्चन दिया जाए। अच्छा नेक्स्ट आइए सुमिलित कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे और कुछ है, यहाँ पे अभ्यास और देख लेते हैं। तो यहाँ पे इसका भी आमने सामने है सिक्सटी एट का भी, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे देख लिए ऑस इंडियक्स, ये तो पता चल गया ऑस ऑस्ट्रेलिया I N से इंडिया, ठीक है। तो इसका भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच है। सिम्बेक्स जो है सिंगापुर इंडिया के बीच हो जाएगा। काजिंग फाइव वा भारत और कजाकिस्तान के साथ हो जाएगा। जायर अल बहर, ये याद रखिएगा, जायर अल बहर जहां लगा रहेगा भारत कतर हो जाएगा, ठीक है। और अल मोहम्मद अल, तो अल रहेगा तो भारत सऊदी अरब हो जाएगा, अरब अल अरब, ठीक। और सी कैट अभ्यास जो हो जाएगा वो भारत अमेरिका के बीच, और जायद तलवार, जायद तलवार हो जाएगा भारत और संयुक्त अरब अमीरात।
तो ये जो जो कंफ्यूजिंग वाला है वो आप लोग देख लीजिएगा। कोंकण अभ्यास जो हो जाएगा भारत और ब्रिटेन के बीच। चलिए यहाँ पे भी ये सब हम दे दिए हैं एक जगह, ऐसे जानबूझकर ऐसा दिया गया है ताकि आप लोग याद कर लें, ठीक है। ये आपका नहीं है कि इसमें नंबर है, आपको इतना मतलब गेस क्वेश्चन है तो इतना दे दिया गया है कि ये आप लोग एक बार देख लें, ठीक है। 69 इसमें भी सुमिलित करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेते हैं, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2021 अरुण शुक्ला को मिला है, याद रखिएगा। नॉर्मन बोरलॉग राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 काजल चक्रवर्ती को मिला है। स्कॉच पुरस्कार 2021, ठीक है, पश्चिम बंगाल राज्य को मिला है। सरस्वती पुरस्कार 2020 मराठी लेखक शरण कुमार लिम्बाले को मिला है। गांधी शांति पुरस्कार 2019 ये Oman Sultan Qaboos bin Said Al Said को मिला है, ठीक है, ओमान के हैं ये। और गांधी शांति पुरस्कार 2020 बांग्लादेश के बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को मिला है। नेक्स्ट है साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 ये अनामिका हिंदी के लिए इन्हें दिया गया है। नेक्स्ट है ये 70 नंबर में Skoch chief minister of the year पुरस्कार 2021 किस राज्य के मुख्यमंत्री को दिया गया है? तो ये यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं है, ये हो जाएगा आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री को, ठीक है, ये आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री को दिया गया है। नेक्स्ट है ये इकहत्तर नंबर में तीसवां राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार किस कंपनी को दिया गया? तो इकहत्तर का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए टाटा मोटर्स को। बहत्तर नंबर में ये वैश्विक शिक्षक पुरस्कार 2021 दो शिक्षकों को दिया गया है। एक शिक्षिका हैदराबाद की शिक्षिका मेघना मुसुनुरी को दिया गया है, जबकि जो दूसरा शिक्षक हैं वो बिहार के हैं और ये जो है ये है option B Satyam Mishra. Next आइए तिहत्तर नंबर में, तिहत्तर नंबर बोला है किस देश के प्रधानमंत्री को एसडीजी प्रोग्रेस अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है? तो तिहत्तर का ये हो जाएगा ऑप्शन सी बांग्लादेश के प्रधानमंत्री को। नेक्स्ट है ये चौहत्तर में इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2021 डेविड डियोप को उनकी पुस्तक at night all blood is black के लिए दिया गया है, वह किस देश के नागरिक हैं? तो चौहत्तर का यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी, वो फ्रांस के नागरिक हैं। चौहत्तर नंबर याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पचहत्तर में आइए, नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार 2021 किसे दिया गया था? तो पचहत्तर का यहाँ पे सही हो जाएगा ऑप्शन ए रुमाना सिंह सहगल को। नेक्स्ट आइए छिहत्तर में मिस यूनिवर्स 2020 की विजेता मैक्सिको की सुंदरी एंड्रिया मेजा जीती है। यह प्रतियोगिता किया गया था, किस देश में इसका आयोजन किया गया था? तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए अमेरिका में। नेक्स्ट आइए सतहत्तर में पुलित्जर पुरस्कार 2021 जनसेवा के लिए किस समाचार पत्र को दिया गया है? तो 77 का हो जाएगा ऑप्शन सी न्यूयॉर्क टाइम्स को पुलित्जर पुरस्कार 2021 जनसेवा के लिए दिया गया है। 78 में आइए, 78 में बोल रहा है कि निम्नलिखित में से किस देश के प्रधानमंत्री को लीजन ऑफ मेरिट सम्मान से सम्मानित नहीं किया गया है? तो 78 का इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन को। नेक्स्ट आइए 79 में सुमिलित कीजिए, ठीक है। तो 79 में यहाँ पे देख लीजिए सभी सुमिलित है। तो यहाँ पे देख लीजिए अमेरिकी ओपन जो आ, होता है उसमें डेनियल मेदवेदेव रूस जो है ये पुरुष एकल विजेता है, ठीक है। बाकी विंबलडन, फ्रेंच और ऑस्ट्रेलियन ये सब में तीनों में नोवाक जोकोविच हो जाएगा, ठीक है। तो ये आसानी से याद हो जाता है पुरुष वाला में कि अमेरिका में डेनियल मेदवेदेव होंगे, बाकी तीनों में नोवाक जोकोविच पुरुष टेनिस में जीते हैं। 80 नंबर में आइए, उसी तरह महिला टेनिस में आ जाइए। तो अमेरिकी ओपन जो जीते हैं वो एमा रादुकानु ब्रिटेन की हैं, ये जीते हैं। विंबलडन टेनिस जो है एशले बार्टी ऑस्ट्रेलिया के, इन्होंने जीता है। फ्रेंच ओपन 2021 बारबोरा क्रेजिकोवा चेक गणराज्य की हैं, इन्होंने जीता है। नेक्स्ट है ये अच्छा एक और बच गया है, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 नोमी ओसाका जापान ने जीता है, ठीक है। नेक्स्ट आइए यूरो कप 2021 की कौन सी देश विजेता बनी है? 21 नंबर इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखिएगा। इक्यासी का हो जाएगा ऑप्शन ए, यूरो कप 2021 फुटबॉल का ये मैच होता है, इटली ने जीता है। नेक्स्ट है 82 में 100 फार्मूला वन रेस जीतने वाले विश्व के पहले चालक कौन बने हैं? तो 82 का इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option B Lewis Hamilton. Next आइए 83 में एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2021 में ईरान 17 पदक जीतकर प्रथम स्थान पर रहा, जबकि भारत 14 पदक जीतकर किस स्थान पर रहा है? तो 83 का ये हो जाएगा ऑप्शन बी तृतीय स्थान पर रहा है। तो 83 भी आप लोग याद रखिएगा। वहीं कुश्ती में बात करें तो एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 में भारत 15 पदक जीतकर कौन से स्थान पर रहा है? तो 84 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चतुर्थ। कुश्ती में बात करेगा तो तृतीय स्थान और बॉक्सिंग में बात करेगा यानी मुक्केबाजी में तो चौथा स्थान। नेक्स्ट है ये पचासी नंबर में वर्ष 2020 के ग्रीष्मकालीन टोक्यो ओलंपिक खेल का शुभंकर क्या था? तो पचासी के यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी मिराई तोबा, ठीक है, पचासी का यहाँ पे सी हो जाएगा। नेक्स्ट है ये छियासी नंबर में टोक्यो में आयोजित पैरालंपिक खेल का शुभंकर क्या था? तो पैरालंपिक पैरालंपिक खेल का शुभंकर जो था वो सोमाइटी था। 87 में आइए, टोक्यो ओलंपिक में कुल कितने खेल शामिल थे? तो इसका 87 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 33। 88 में आइए, टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत ने एक स्वर्ण, दो रजत, चार कांस्य पदक सहित कुल सात पदक जीतकर कौन सा स्थान प्राप्त किया? तो 88 का ये हो जाएगा ऑप्शन डी अड़तालीसवां।
नेक्स्ट आइए 89 में नोबेल पुरस्कार विजेता मोहम्मद यूनुस को ओलंपिक लॉरेस से सम्मानित किया गया है, वह किस देश के नागरिक हैं? तो 89 का यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी, मोहम्मद यूनुस को सम्मान दिया गया गया था कि कैसे खेल से आ, किसी देश को आर्थिक लाभ, कैसे उसका लाभ उठाया जा सकता है आर्थिक रूप से आ, खेल के माध्यम से, उन्होंने ये थ्योरी दिया था। तो इस वजह से वहाँ ओलंपिक लॉरेस से इन्हें सम्मानित किया गया है, जो कि बांग्लादेश से संबंधित हैं, वहाँ के नागरिक हैं। नब्बे नंबर में ये सुमिलित कीजिए, तो नब्बे का जो यहाँ पे है वो सभी सुमिलित है। तो यहाँ पे देख लेते हैं, नीरज चोपड़ा भाला फेंक यानी कि जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीते हैं ओलंपिक में। मीराबाई चानू भारोत्तोलन से संबंधित है, जिन्होंने रजत पदक जीता है। रवि दहिया जो है वो कुश्ती से हैं, जिन्होंने रजत पदक जीता है। पीवी सिंधु बैडमिंटन से हैं, कांस्य पदक जीते हैं। बजरंग पुनिया कुश्ती कांस्य पदक। भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने कांस्य पदक जीता है। और लवलीना बोरगोहेन मुक्केबाजी, इन्होंने भी कांस्य पदक जीता है। तो ऑप्शन इसका ए हो जाएगा। नेक्स्ट आइए, टोक्यो ओलंपिक 2020 में पदक तालिका में स्थान और पदक दिया गया है, तो इसमें कौन सही सुमिलित है? तो इसमें सभी सही सुमिलित है, ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि अमेरिका जो है वो 113 पदक के साथ प्रथम स्थान पे है, और चीन जो ये ओलंपिक का है, ठीक है, चीन जो है 88 पदक के साथ द्वितीय स्थान पे है, और जापान जो है 58 पदक के साथ तृतीय स्थान पे है, और भारत जो है सात पदक के साथ अड़तालीसवें स्थान पे है। नेक्स्ट आइए 92 में टोक्यो पैरालंपिक 2020 में पदक और पद तालिका में स्थान, तो इसमें भी देख लीजिए एक बार, तो 92 का इसका भी आमने सामने का सभी सही है। तो चीन जो है इसमें प्रथम स्थान पे, और ओलंपिक में जो अमेरिका प्रथम स्थान पे, लेकिन पैरालंपिक में चीन प्रथम स्थान पे है 207 पदक के साथ प्रथम स्थान, और ब्रिटेन जो है 124 पदक के साथ द्वितीय स्थान पे, और अमेरिका जो है 104 पदक के साथ तृतीय स्थान पे, और भारत जो है 19 पदक के साथ 24वें स्थान पे आया है। नेक्स्ट आइए 93 में बोरा टोक्यो पैरालंपिक 2020, तो ये टोक्यो पैरालंपिक 2020 में यहाँ पे एक बार हम लोग देख लेते हैं। तो 93 का यहाँ पे जो सभी आमने सामने सुमिलित है, तो यहाँ पे देख लेते हैं एक और अवनी लेखरा निशानेबाजी स्वर्ण पदक जीते हैं इन्होंने। सुमित अंतिल जो है वो जेवलिन, जेवलिन थ्रो से भाला फेंक से है, स्वर्ण पदक जीता है। प्रमोद भगत बैडमिंटन से संबंधित है, स्वर्ण पदक जीते हैं। सुहास एलवाई यतिराज बैडमिंटन से संबंधित है, रजत पदक जीते हैं। शरद कुमार ऊंची कूद से संबंधित है, कांस्य पदक जीते हैं। और मरियप्पन थांगावेलु ऊंची कूद से संबंधित है, इन्होंने रजत पदक जीता है। और देवेंद्र झाझरिया जेवलिन थ्रो से है संबंधित है, इन्होंने रजत पदक जीता है। नेक्स्ट आइए 94 में, 94 बोल रहा है कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 का आयोजन किस देश में होगा, जबकि 2020 का जो प्रथम संस्करण था वो भुवनेश्वर उड़ीसा में इसका आयोजन किया गया था। तो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 का ये दूसरा संस्करण किस देश में, किस राज्य में होगा, तो 94 का यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी कर्नाटक में। नेक्स्ट है ये पंचानवे में पेरिस ओलंपिक 2024 में किस खेल को सम्मिलित किया गया है, तो पंचानवे का ये हो जाएगा ऑप्शन बी ब्रेक डांस को इसमें सम्मिलित किया गया है।
नेक्स्ट आइए छियानवे नंबर में, छियानवे नंबर बोल रहा है अक्टूबर नवंबर 2021 में ग्लासगो स्कॉटलैंड में संपन्न कॉप 26 समिट में भारत ने कब तक शुद्ध कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य प्राप्त करने की घोषणा की है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो 96 का ये हो जाएगा ऑप्शन सी, वर्ष 2070 ईस्वी तक। 97 में आइए, लिख रहा है कि हर घर दस्तक योजना किससे संबंधित है? तो 97 का ये हो जाएगा ऑप्शन बी, कोविड 19 टीकाकरण करना प्रत्येक घर जाकर, तो हर घर दस्तक योजना इससे संबंधित है। नेक्स्ट आइए 98 में, 98 में बोल रहा है कि अक्टूबर 2021 में किस राज्य ने मुफ्त राशन और कोविड की पहली खुराक उपलब्ध कराने में 100% लक्ष्य हासिल किया है? तो 98 का यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए गोवा। 99 में आइए, अक्टूबर 2021 में देश का पहला अल्कोहल म्यूजियम कहाँ पर खोला गया है? तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, तो 99 नंबर का हो जाएगा ऑप्शन बी गोवा में। नेक्स्ट आइए 100 नंबर में, भारत में पहले टेस्ट ट्यूब भैंस के बछड़ों की नस्ल बतरी नस्ल, याद रखिएगा भैंस के बछड़ों की नस्ल है ये बतरी नस्ल, किस राज्य में पैदा हुआ? तो 100 का इसका हो जाएगा ऑप्शन ए गुजरात में। 101 में यह अक्टूबर 2021 में कौन सा राज्य खुले में शौच मुक्त और प्रत्येक घर बिजली प्राप्त करने वाला देश का पहला राज्य बन गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो 101 का ये हो जाएगा ऑप्शन सी, ये भी गोवा। नेक्स्ट आइए 102 में, कोंकण शक्ति 2021 सैन्य अभ्यास किस देश के साथ भारतीय सशस्त्र बलों का पहला त्रिसेवा अभ्यास है? तो 102 का इसका हो जाएगा ऑप्शन डी, ये ब्रिटेन के साथ है कोंकण शक्ति। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट कर लीजिएगा। 103 में ये वर्तमान में किस राज्य के विधानसभा भवन का शताब्दी समारोह मनाया जा रहा है? तो 103 का ये हो जाएगा बिहार का। नेक्स्ट आइए 104 में बोल रहा है कि 16 अक्टूबर 2021 को मणिपुर के स्वतंत्रता सेनानियों को श्रद्धांजलि देने के लिए केंद्र सरकार ने किस केंद्र शासित प्रदेश के द्वीप माउंट हैरियट का नाम परिवर्तित कर माउंट मणिपुर कर दिया है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो 104 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अंडमान और निकोबार का एक द्वीप को जिसका नाम माउंट हैरियट था उसका नाम परिवर्तित करके माउंट मणिपुर कर दिया गया है। नेक्स्ट आइए 105 नंबर में, 105 बोल रहा है कि 15 अक्टूबर 2021 से भारत ने किस देश के साथ 15 दिवसीय मेगा सैन्य अभ्यास बुद्ध अभ्यास कूट नाम से संपन्न किया है? तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हो जाएगा ऑप्शन सी अमेरिका के साथ। 106 नंबर में ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 1 अक्टूबर 2021 को कहां से स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0 का शुभारंभ किया है? तो 106 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दिल्ली से।
नेक्स्ट आइए 107 में 2 अक्टूबर 2021 को गांधी जयंती के अवसर पर कहां पर विश्व के सबसे बड़े खादी राष्ट्रीय ध्वज का अनावरण किया गया? तो 107 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लेह में। नेक्स्ट आइए 108 में किस राज्य में दिमासा समुदाय द्वारा चावल से निर्मित जुडिमा शराब को भौगोलिक संकेतक यानी कि जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो 108 का ये हो जाएगा ऑप्शन बी असम में, असम को। नेक्स्ट आइए 109 में किस राज्य के उत्पाद मीठा खीरा को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो 109 का ये हो जाएगा ऑप्शन डी नागालैंड को। 110 में ये मार्च 2021 में एथेनॉल उत्पादन संवर्धन नीति लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी बिहार। नेक्स्ट आइए 111 में बोल रहा है कि अक्टूबर 2021 में याहू ने किस देश में अपनी सेवाएं बंद करने की घोषणा की? तो 111 का ये हो जाएगा ऑप्शन ए चीन, चीन में। 112 में ये किस देश में हिंसक ड्रग अपराधों में वृद्धि के कारण देश में 60 दिन के आपातकाल की घोषणा की गई है? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 112 का ये हो जाएगा ऑप्शन बी इक्वाडोर में। नेक्स्ट आइए 113 में वर्तमान समय में कुल कितनी महारत्न कंपनियां हैं? तो ऑप्शन बी हो जाएगा 11। नया जो कंपनी वो जुड़ा है वो है पीएफसी को महारत्न का दर्जा दिया गया है। 114 में ये किस राज्य में सर्वाधिक फिल्म अनुकूल राज्य का अवार्ड मिला है? तो 114 का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए सिक्किम को। यह भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आइए 15 नंबर में दुबई में 14 नवंबर 2021 को संपन्न सातवें आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप का खिताब किस देश ने पहली बार जीता है? तो 115 का यहाँ पे देख लीजिए, हाँ तो 115 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया ने। 116 में ये अक्टूबर 2021 में किन दो भारतीय क्रिकेटरों को इंग्लैंड के मेरिलबोर्न क्रिकेट क्लब का आजीवन सदस्य बनाया गया है? तो 116 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हरभजन सिंह और जवागल श्रीनाथ को। नेक्स्ट आइए 117 में किस शहर में भारत के पहले मानवयुक्त महासागर मिशन समुद्रयान परियोजना का शुभारंभ किया गया? तो ये 117 का इंपॉर्टेंट है, ये हो जाएगा ऑप्शन सी चेन्नई से। 118 में ये किस तिथि को भारत में कोविड नाइन्टीन टीकाकरण में 100 करोड़ का आंकड़ा पार किया है? तो किस तिथि को पार किया है? तो 118 का ये हो जाएगा ऑप्शन ए 21 अक्टूबर 2021 को 100 करोड़ का टीकाकरण का आंकड़ा पार कर गया।
नेक्स्ट आइए 119 नंबर में 119 बोरा अंतर्राष्ट्रीय और गठबंधन की चौथी महासभा किस शहर में हुई है? तो 119 का यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी नई दिल्ली में। तो अंतर्राष्ट्रीय और गठबंधन की चौथी महासभा किस शहर में हुई है? तो ये हो जाएगा नई दिल्ली में। नेक्स्ट है 120 में किस देश की प्रधानमंत्री मेटे फ्रेडरिक्सन ने भारत की यात्रा की है? तो 120 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी डेनमार्क की। नेक्स्ट है 121 में बोरा आसियान का अड़तीसवां उनचालीसवां शिखर सम्मेलन 2021 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो 121 का ये सही हो जाएगा ऑप्शन ए ब्रुनेई में। दोनों का जो है वो ब्रुनेई में ही किया जाएगा। 122 में ये आयरिस यानी कि infrastructure for resilient island state का गठन कोप 26 ग्लासगो स्कॉटलैंड सम्मेलन के दौरान किया गया। ये कौन सा देश इसका सदस्य नहीं है? तो 122 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी फ्रांस, <laughs> इसका सदस्य नहीं है। नेक्स्ट है 123 में भारत ने किस देश से S four hundred air defence system खरीदा है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी रूस, और पहला खेप पहुंच भी चुका है। नेक्स्ट है 124 में सार्वजनिक क्षेत्र की कौन सी कंपनी भारत का सबसे बड़ा हरित हाइड्रोजन बनाने वाला संयंत्र होगा? <laughs> तो ये 124 का डील हो जाएगा, डी गेल। ठीक है, आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट आइए 125 में कौन सी कंपनी बाजार पूंजीकरण द्वारा विश्व की सबसे मूल्यवान सार्वजनिक रूप से कारोबार करने वाली कंपनी बन गई है? तो 125 का ये हो जाएगा ऑप्शन ए माइक्रोसॉफ्ट, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आइए 126 नंबर, भारत सरकार और एशियाई विकास बैंक ने किस राज्य में शहरी यातायात में सुधार के लिए प्रोजेक्ट रेडीनेस फाइनेंसिंग ऋण के लिए समझौता किया है? तो ये 126 का हो जाएगा ऑप्शन बी मिजोरम के साथ। नेक्स्ट आइए एक सौ में सत्ताईस में अनीता आनंद को किस देश का राष्ट्रीय रक्षा मंत्री बनाया गया है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा कनाडा का। नेक्स्ट आइए 128 में बोला किस देश ने पहला अपना स्वदेशी रूप से विकसित रॉकेट नूरी लॉन्च किया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो 128 का हो जाएगा ऑप्शन सी दक्षिण कोरिया। 129 में भारतीय नौसेना का युद्धपोत तुसिल किस देश में लॉन्च किया गया? तो 129 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रूस में। नेक्स्ट आइए 130 नंबर में बोला है कि सनराइज ओवर अयोध्या पुस्तक के लेखक कौन है? तो 130 का ये हो जाएगा ऑप्शन ए सलमान खुर्शीद। 131 में ये डोमेन गैलगट को उनके उपन्यास द प्रॉमिस के लिए बुकर पुरस्कार 2021 दिया गया, वह किस देश के नागरिक हैं? तो 131 का ये हो जाएगा ऑप्शन डी, ये दक्षिण अफ्रीका के नागरिक हैं।
नेक्स्ट आइए 132 में इंडियन प्रीमियर लीग 2021 में चेन्नई सुपर किंग्स ने कोलकाता नाइट राइडर्स को पराजित कर कितनी बार ट्रॉफी जीती है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी चार बार। 133 में ये मालदीव में संपन्न साउथ एशियन चैंपियनशिप 2021 में भारत ने किस देश को पराजित कर खिताब जीता है? तो 133 का ये हो जाएगा ऑप्शन ए नेपाल को पराजित कर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। 134 में है, यहाँ पे सुमेलन करना है जो कि सही है सब कुछ आमने सामने। तो यहाँ पे देख लेते हैं, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में शीर्ष देश जो है डेनमार्क है और भारत का स्थान जो है वो दसवां है, तो इसे आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट और हम लोग देख लेते हैं एक एक करके। वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में 2021 में फिनलैंड जो है वो पहले स्थान पे है, भारत का स्थान इसमें एक सौ उनचालीसवां है। वहीं आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2021 का बात करें तो पहले स्थान पे सिंगापुर है और भारत का स्थान इसमें एक सौ इक्कीसवां है। पांचवा पे आइए कोविड नाइन्टीन प्रदर्शन सूचकांक 2021 का बात करें तो इसमें वियतनाम जो है पहले नंबर पे है और भारत का स्थान इसमें 86 है। वहीं वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक का बात करें तो सबसे ज़्यादा खतरनाक जोखिम वाला है मोजाम्बिक और भारत का भी स्थान बहुत खराब स्थिति में है, वो है सातवां स्थान। <coughs> नेक्स्ट आइए, हाँ और भी है कुछ हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे। चलिए, वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक में आयरलैंड का पहला नंबर पर स्थान है और भारत का इकहत्तरवां। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 का बात करें तो ये बेलारूस पहले नंबर पे है और भारत का स्थान एक सौ एकवां है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में जापान और सिंगापुर का पहले स्थान पे है और भारत का स्थान यहाँ नब्बेवां है। वैश्विक नवाचार सूचकांक में पहले स्थान पे स्विट्जरलैंड, भारत का स्थान छियालीसवां है। नेक्स्ट है सतत विकास लक्ष्य में पहला लक्ष्य, सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2021 में पहले स्थान पे स्वीडन और भारत का स्थान एक सौ बीसवां है और वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2021 में पहले स्थान पे स्विट्जरलैंड और भारत का स्थान तैंतालीसवां है। नेक्स्ट उसी तरह 135 में आइए, इसका भी आमने सामने सब सही है। वैश्विक शांति सूचकांक 2021 में पहले स्थान पे आइसलैंड है और भारत का स्थान 135वां है। ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स में पहले ऑकलैंड, न्यूजीलैंड और भारत का स्थान यहाँ पे देखना पड़ जाएगा, नहीं दिया गया है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में पहले नंबर पे नॉर्वे है और भारत का स्थान 142 में, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वहीं वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक में पहले नंबर पे स्वीडन है, भारत का स्थान इसमें एटी सेवेंथ है। नेक्स्ट 136 में हम लोग देख लेते हैं global gender gap, global gender gap report 2021 में शीर्ष स्थान जो है वो आइसलैंड का है और भारत का स्थान इसमें 140वां है। वहीं अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में पहले स्थान पर अमेरिका है और इसमें भारत का स्थान चालीसवां है।
<coughs> तो इस तरह से करके हमारा यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। और कुछ अच्छा यहाँ पे भी है, अच्छा ये तो मैंने करवा दिया है। तो इस तरह से करके ये हमारा पूरा एक से लेके 136 तक कंप्लीट हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं। और ये एक तरह का गेस क्वेश्चन है, ठीक है। और उम्मीद करते हैं कि इससे आपका ज़्यादातर क्वेश्चन आ ही जाएगा, क्योंकि जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था वो गेस करके इसमें दे दिया गया है। तो एक बार अगर आप लोग इसे कंफर्म आप लोग पढ़ लें, ताकि अगर एग्जाम में इससे संबंधित क्वेश्चन आ जाए, लेटेस्ट है आप लोग का, आ, आ, याद देखे रहेंगे तो याद भी रहेगा, ठीक है। तो आप लोग एग्जाम में सही करके आएंगे तो ज़्यादा समय नहीं लगेगा। एक बार इसे आप लोग जरूर देख लें, current affairs का ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।